नीमत जीले में पेटल पंप पर ग्रहाकों के साथ कुछ दिन पहले पानी की मिलावट का मामला सामने आया था उसके बाद आज एक और मामला सामने आया है पेट्रोल भरने के दोरान ग्रहाकों के साथ धोकादड़ी की जा रही थी जिसका वीडियो ग्रहाक ने अपने मुबाइल में केद किया है और जेतपुरा फंटे से होकर गुजरता है इस दोरान हाईवे पर हिंदुस्तान पेट्रोलियम से पेट्रोल भरवाता है शुकरवार को भी वह पेट्रोल भरवा ने गया था इस दोरान उसके साथ दोकादरी की गई है पेट्रोल की नोजल से पेट्रोल नहीं आ रहा था ले प्रवाइब दोगादरी के आरोप लगाते हुए कारवाई की मांग को लेकर अड़ा हुआ है जिसके बाद सीटी पुलिस ग्राग और पंप के करमचारियों को लेकर निमसीटी थाने पर पहुची जहां ग्राग की शिकायत दर्च की गई और मामले को जांच में लिया गया है तो जार चोविस हो गया तेरा साल से इसी बाइपास से गुजरता हूं और यह है इस पेट्रोल को पेट्रोल बरवाता हूं आज सुबह साड़े-अट बड़े चार मेंबर ओर भी जो पेट्रोल बरवा रहा तो उसके ठीक बाद मेरा नंबर लगा मेरसे पहले वाले जो चतुरा इसे अपना वीडियो चालो कर लिया जब उस बंदे ने में को दोबरा जीरो वेल्यू सेट करके उसका वीडियो लिया में पर उसने बढ़ना शुरू किया तो पेट्रोल आया नी मोजल हाथ में टंकी की जर्श्ट पास ही आया और उदर सामने रीडिंग चालो हो के दो, दो दो का दडघी हो रही थी मेरे साथ और उसको मैंने बढ़न से पांच रूपays का क्म डाले इतने में उसका में रायाई अंरशी करके वह आके बोला है च्ला मत तेरे को 5 रुपर क வढया दौन रिना में एसे बोला है तुम हमेशा इस तरह पांच रुपर कम लेते होंग आद में पकड़ लिया तुम रोड़ी10 रुप इसका पुरा पुरोपर जो उसने तेल कम डाला उसका रीडिंग चालो हो जाना उसका तेल न आने का और उसकी दादागिरी करने का वीडियो मेरे पास मुझुद है और उसके मालिक से भी मैंने बात करिए बात में नंबर लेकर अनिल नागोरी इसा कुछ नाम आ रहा था तो सब्सक्राइब काश सब्सक्राइब दिखारी भी मौके पर पहुचे थे जिनके द्वारा जांच की गई है और जांच में उन्होंने मात्रा सही पाई गई है उन्होंने 5 लिटर के मनाप से पेट्रोल के रीडिंग वगए नापी है तो वह सही पाई गई है और उनकी रीपोड भी हमने प्राप्त कर लिए इसके सिकायत करताक, उसमें बता रहा है कि मिटर की रुपय वाली रीडिंग बढ़ गी थी तो उसके समंद में कुछ यह थी टेक्नीकलड मिस्टेक का नापतवली ढ़ाक के द्वारा बताई गई है और यदि इसकी कोई टेक्नीकल मिस्टेक है तो